इस वीडियो में हम देखेंगे के और वो कैसे वापस फिर किया जाता है सबसे तहले इसका तो सेंटर वाला पार्ट है उसको बन किया जाएगा इसका पेज लगाएंगे यह इसकी क्रेंगोले डपी है इसके मैं में पेज इसके साथ ही रखे वे हैं ताके बिस प्रेस ना हो सबसे तहले इस डपी को बन कर देता हूं ताके इसकी मूवमेंट अदब हो जाएगा इसके नट नीचे से लगते हैं सब के सब पेचों के यह ख्या रखना है ताके बाद में तभी कोलना हो तो आसनी रहेगा देए इसके लखन ब्रेंट वाली टपी तेद हुई है पहले मैं सब के पेच आद से ही टागिट करूंगा इसके बाद बेट प्रेस इस्तमार करेंगे यह एसकी एजस्मेंट होती है इसकी पत्रियों को यह जो पकड़ने वाला है इसका इसको नीचे रखते हैं तांके नीचे से अज़ास के बाद के तुक्ते हैं और को फिट करने के बाद अब इसके जो बटन वाला इडिया है इसको बाद से पेश लगते हैं और इसके नट पेश नहीं होते हैं इसके तरबेचे होते हैं यह बाद से लगेंगे कि अना इसके प्रच कि ढाद और को दाद कार मांग दार सकता उसका कार देल अर वालने करने कि तर भ्लफ कैबकार जलोक्ते हैं लुपक कि अनाल यट सुजए ग्यामकाय कर फंगते हैं इसके तीन पेज होते हैं लेंगे तीनों पेज काईट हो गए अब ये जो सेंटर वाला चूला है इसके नट पेज होते ही नहीं मैंने एक पेज कराया है इसको नीचे से अब इसको नीचे से साफे जो मेला, से ताइ जाँ जाँ इस पेज की चुंकि जगा काम सी हाथ से टाइब नहीं हो सकता था इसके लिए मैं पेजस लगाती है यह क्यार रखना है कि कोई भी केबल डिस्टरब ना हो यह जो सबसे इंपोर्टन पेज है क्योंकि इसमें अर्थ की तार होती है यह इसकी पेज के साथ ही लगाते हैं इसका जो ट्रेंट वाला सेक्शन है जिससे चुड़ा आटमेटिक लिए प्रेंट पगर के अन होता है वो नहीं होगा इसको लगा दें यह मैंने पेज के साथ इसको लगाया है और नीचे से नट लगा रहा हूँ ताके यह अर्थ इसके साथ अटैच हो जाए और इसका सरक्ट ट्रेंट वाला सरक्ट वो चलता रहा है इसको भी मैंने प्रॉपर टाइट कर दिया है ताके हम इसको टाइट करना भूलना जाएं यह हमारा सेंटर वाला जूला बिल्कुल फिट हो चुका है अब साथ गोलों की बारी है यह साथ गोला बढ़नर इसको आपने इसको इस तरह इसको पुश करना है तो आपके यह लिए इसके इंदर चला गया है अब इसको पकड़के रखें और इसके सेंटर सेंटर वाला पेज नले लगेगा इस पेज डाल दिया है मैंने अब यह देखें एजी हो गया है यह वापस में जारा कि स्प्रिम के ज़वर्वर राइसे वापस में जारा है अब आप इसको लीचे से हलका सा फूरा टार्ट मी करोगा के इसमें नट लगातूंगा ताकि ये फुरा सा मूप हो सके और बाकी पे अपनी जगा पे अड़ास किये जा सके और ये बाकी के दोनों पेश इस तरह लगते हैं अब इनके नट लगा दिये जाएंगे नेंचे से कि हुआके प्सेंसे अब इसे तरह दूस्ते को भी यहां इसमें डाल के और इसको फुश किया है पुश किया है कि सबसे पहले सेंट्र वाला बटन लगेगा, टेश लगेगा अब मैं इसका कट नहीं लगाता हूँ, ज्यादा इसी नैस होगी कि बाकी दोनों भी पेट अपनी जगह बेट करती है यह ज्यादा इसी है, ज्यादा इसी तरीका है अब यह देखें यह इसी लिए, नाट इंके टाइट हो रहे हैं पहले के निसमाद, पहले के निसमाद, पहले के निसमाद, लें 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 मारा दूसा बंडल भी लगे है अगर में की अगर में की इस्टारे लगाते हैं जो के लास्ट स्टेप है आए त्यक्यों स्टार श्टाइट के के लिए त्टार में की और अगर स्टाइट की कया स्टार में में इसमाद की लगा दीया और इसके पॉर्ड के नीचे आजाती है आप पहले ही लगा सकते हैं इस तरह आप वो सही लगे यह मैंने लगा दी है यह बहुत अराम से लग जाएगी कोई मुश्किल नहीं है कोशी करें तारें एक साइड पे रहें अगि कोई चीज़ से उपर गिर तो यह तारें जलेका और नहीं जले कोशी तारें ना इसे तो यह बहुत अच्छी इतारो क्लिटी की रहे होती है और यह नहीं जलती अब मैं यह सीर की तारें लगा रहा हूँ पहुछे का लगती है ब्लाइक वाली ब्लाइक लिक पर रखेंगे, यह क्योंके शिशे वाली हो मैं तो इसका शिशा है इसमें सिर्फ इन बटनों का तीनों बटनों का हिसाब होता है कि यह स्राफ के सेंटर में आएं ताके बटन भी असाली से पुश और पॉस पे और स्पेस भी मिरें यह देखें यह विल्कुल सेंटर में है और यह शिशा रख दिया अब इसको रखने से पहले हमने जो पेज आथ से टाइट किये हैं उसको उनको हम टाइट कर लेते हैं बलके सब पेजों बेट दफ़ा पेजकर से टाइट कर लेते हैं बलके से टाइट कर लेते हैं सबसे पहले मैं सेंटर माले को टाइट का रहा हूँ यह प्लेट रखी और यह इसके पेस लगा दिये यह साइट प्लेट यह उपर से तीनों पेज टाइट कर देए यह ग्रेट करते हैं शीशे को यह टाइट करने बहुत जरूरी है मस्ट है कोशिश करेंगे इस पेज़ों को टाइट करने से पहले मुबलाईल तेल लगा लें मुबलाईल तेल क्योंके जलता नहीं है इसमें लगा हूँआ वो जलेगा नहीं और यह पेस नेक्स टाइम उपन हो जाएगा और उपन होने में कोई मुश्किल पेस नहीं आएगी क्योंके पेस्टों को हीट लगती है इसके विएसे यह बहुत काईट हो जाते हैं और जांग भी लग जाता है और यह खुटे नहीं है इनको मुबलाईल अगर जो मोटसाइकल के हम इंजन इटाते हैं इंजन आई इसको कहते हैं वह अगर हम इसको पुरा सा लगा लें इस चूड़ी पर लगाके टाइट कर लें तो यह नेक्स टाइम पूर लेंगे बहुत असान रहें असानी रहें अब हम इसके पंडर और जानिया उपर लगाएंगे और यह हमारा लास्ट है यह सेंटर बले चूलेगा यह स्वराक यह स्वराक यह इस कृंट वले डो क्रंट वला गे राण है इसमें जाएगा यह इसका पिक्या आएकी उपर इस तरह साइड वाला सबसे पहले यह नीचे वाला करा लगीगा यह आप हो आपके देखने, और फिर उसके बाद यह उपर वाला, फिर यह सैंक्र वाला, और आप उससे चूले की बारी है, फिर करहा लगे का पहले, फिर यह उपर इसका जाली, फिर यह सैंक्र वाला, और आप यह उपर इसके स्टैन्ड आ जाएंगे, आप सिर्फ बटन आ लिए, बटन से पहले यह इनके कबर्द हैं, जो इसके साथ किया थे, बाश्चर कह सकते हैं, इसको रबर किया यह, यह, कोई की गंद पगएर इसमें किनने से बचाती है, बटन का आपने काउस किया रखना है, क्योंकि यह तीनों बटन मुख्त होते हैं, इसमें कट लगाता है, और उससे आपकराइडी हो जाएगा, समें के दो समें लगेशखँ घुरुबन, यह, करें लगाओकर्छ, यह, को जगाता है। क्यायकी रund विच्थ जव जगएगसे मैं कियो चेलिग रवी जुदकरे डीं हो यह मारा जोला प्याद है जोला प्याद है